तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रेसर एप्लीकेशन और ओरिच एप्लीकेशन के बारे में कि किस तरीके से ये स्कैम कर रही है लोगों के साथ। अगर आप अभी भी अपने पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं ट्रेसर एप्लीकेशन में या फिर ओरिच एप्लीकेशन में, तो क्या ये आपके लिए सेफ है? क्या आपको अपने पैसे इन्वेस्ट करने चाहिए इन एप्लीकेशंस में? सभी बातों पर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों वैसे तो ट्रेसर का मतलब होता है खजाना, लेकिन इसका मतलब यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ट्रेसर जो है आपको बिल्कुल खजाने वाला बना देगा, बल्कि वो तो आपके पैसे बिल्कुल लूट लेगा। आपके पास भाई एक चौवन्नी भी नहीं छोड़ेगा। अगर आप उसमें इन्वेस्ट करते चले गए तो भाई आपको दोस्त यार से कर्जा उधार भी लेना पड़ सकता है और बहुत सारी जगहों से उधार लेने के बाद भी आपके पैसे डूबते चले जाएंगे, आप अपने पैसे को विड्रॉल नहीं कर पाओगे। और यही हकीकत है भाई। इसीलिए जो है ट्रेसर एप्लीकेशन को और ओरिच एप्लीकेशन को जो है गूगल प्ले स्टोर से हटा दिया गया है। आज नहीं हटाया गया, दो महीने करीब पहले ही हटा दिया गया था। लेकिन अगर आप अभी भी स्टिल उसमें अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इसीलिए मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ कि बिल्कुल भी ऐसे एप्लीकेशन में इन्वेस्ट मत कीजिए जो कि रजिस्टर्ड नहीं था, जिसका कोई वजूद नहीं था, जिसका कोई हेल्पलाइन नंबर नहीं है और जिस एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से हटा दिया जा चुका है। तो ऐसे एप्लीकेशन में बिल्कुल भी इन्वेस्ट मत कीजिए, चाहे वो ट्रेसर एप्लीकेशन हो चाहे वो ओरिच एप्लीकेशन हो। ये दोनों ही एप्लीकेशन के बार बार नाम इसलिए ले रहा हूँ दोस्तों क्योंकि मुझे जहाँ तक पता चला है भाई इन दोनों का जो मालिक है यानी कि ऑनर वो सेम है। एक ही बंदे ने इन दोनों एप्लीकेशन को बनाया था, चाहे वो ट्रेसर एप्लीकेशन हो चाहे वो ओरिच हो, और दोनों का काम सेम था। ये लोग आपको खजाना नहीं देने वाले हैं भाई, बल्कि आपका खजाना जो भी रखा हुआ होगा ना अपने बैंक अकाउंट में, सौ दो सौ पाँच सौ दस हज़ार पाँच हज़ार लाख दस लाख सब खत्म कर देंगे। दोस्तों ये एप्लीकेशंस आपके माइंड में इतना ज़्यादा जो है एक लालच पैदा कर देगा कि भाई आप सोचोगे कि भाई चलो मैं दो हज़ार रुपये लगा रहा हूँ और दो हज़ार के बदले मुझे जो है भाई तीन हज़ार रुपये आ रहे हैं या साढ़े तीन हज़ार रुपये आ रहे हैं, तो क्या दिक्कत है। और इस तरीके से लोग जो सोचते सोचते भाई उनके लेवल्स पर लेवल्स को जो है कंप्लीट करते चले आते हैं और फंसते चले आते हैं। उस ऐप का कहना यही होता है कि भाई नेक्स्ट लेवल को कंप्लीट करो और जितनी बार आप नेक्स्ट लेवल को कंप्लीट करोगे अगेन नेक्स्ट लेवल आएगा, और हमेशा उन लोग का यही ड्रामा होगा कि अगेन नेक्स्ट वाले लेवल जैसे आप कंप्लीट कर लोगे तो आप विड्रॉल कर पाओगे, जबकि ऐसा होता नहीं है। आप जितने भी लेवल को कंप्लीट करोगे उसके बाद नेक्स्ट टास्क आएगा और आपको कंप्लीट करने को कहा जाएगा, नहीं करोगे तो बोला जाएगा कि भाई आप विड्रॉल नहीं कर सकते हो। आप लोग इस बात को ऐसे भी समझ सकते हैं दोस्तों कि भाई आप लोग जो अपने पैसे को इन एप्लीकेशंस में तब तक बर्बाद करते रह जाओगे जब तक कि आप खुद से नहीं कंट्रोल कर लो, जब तक आप खुद ही जो है उन एप्लीकेशंस को या फिर उन वेबसाइट्स को जिस पर आप इन्वेस्ट कर रहे हो आप उनको ना छोड़ दो। ये लोग हमेशा आपसे दोस्तों यही कहने वाला है कि भाई आप नेक्स्ट टास्क को कंप्लीट करो, हम अपने सीनियर से बात करेंगे और आपके पैसे को विड्रॉल करवाएंगे, आप बस नेक्स्ट टास्क को कंप्लीट कीजिए। तो इस तरीके की बातें करके जो एप्लीकेशन है भाई आपके साथ स्कैम करती चली जाती है। मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इन एप्लीकेशंस में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो बिल्कुल भी इन्वेस्ट आप मत कीजिएगा, क्योंकि ऑलरेडी ये बहुत लोगों के साथ स्कैम कर चुकी हैं और एक तरीके से भाग चुकी है। गूगल प्ले स्टोर से इसे हटा दिया गया है, बिल्कुल भी ये सिक्योर एप्लीकेशन नहीं है। आप लोगों का डेटा भी चोरी हो सकता है, प्लस में आप लोगों के पैसे भी जा रहे हैं, तो बिल्कुल भी इस ऐप में इन्वेस्ट मत कीजिएगा। चलिए अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके साथ कोई भी ऑनलाइन स्कैम हुआ है तो उसकी जानकारी को आप मुझे Instagram या Gmail पर दे दीजिएगा। मेरा Instagram आईडी और Gmail आईडी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेक कर लीजिएगा। मिलिए मुझसे, वहाँ बात कीजिए, मेरे साथ शेयर कीजिए अपने साथ हुए स्कैम को, ताकि उस पर एक अवेयरनेस वीडियो बना करके मैं लोगों की हेल्प कर सकूँ।
और उन लोगों को बचा सकूं उन स्कैम से, उन फ्रॉड से। और आप लोगों को फाइनली एक ही बात कहना चाहूँगा दोस्तों कि इस तरीके की एप्लीकेशन में अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुके हैं, आप अपने पैसे को विड्रॉल नहीं कर पा रहे हैं, तो हो सके तो साइबर क्राइम की हेल्प लीजिए, साइबर क्राइम ब्रांच में जाइए, वहाँ पर कंप्लेन कीजिए इस ऐप के खिलाफ, या फिर आप ऑनलाइन साइबर कंप्लेन भी कर सकते हैं cyber crime dot G O V dot in पर जाकर। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अवेयरनेस वीडियो में। फिलहाल इस तरीके की एप्लीकेशन इन्वेस्ट मत कीजिएगा।